अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Ali from mastech और ये है भाई OnePlus Nord 2 की unboxing and first impression. Pakistan में आएगा कि नहीं आएगा, क्या प्राइस होगी, ये तो बात करेंगे एंड पर, लेकिन पहले इसको करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं कि बॉक्स में क्या कंटेंट है और बात करते हैं अपने इंप्रेशंस की कि OnePlus Nord 2 से हमें कैसे निकल कर आते हैं। और इसको अगर आप किसी डिवाइस से कंपेयर भी करना चाहो, let me know in the comment section, I will try my best कि मैं आपको कंपैरिजन भी जरूर दे दूं। तो इस वीडियो के एंड तक देखिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर आपको मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके नोटिफिकेशन बार में मिल सके। तो ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, ये है बॉक्स OnePlus Nord 2 का। बड़ा सिमिलर है भाई Nord series के बॉक्सेस की तरह, आपको वही ब्लैक कलर और Nord और OnePlus का लोगो देखने को मिल रहा है। इस साइड पर Nord 2 को मेंशन किया गया है। अब जिस कलर की और जिस वेरिएंट की मैं unboxing कर रहा हूँ वो बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी है, ब्लू हेज कलर वाला बॉक्स है और बाकी यहाँ पर कोई ऐसा ब्रांडिंग देखने को नहीं मिल रही। OnePlus की ओरिजिनल जो सील्स होती हैं वो देखने को मिलती हैं, तो दोनों साइड पर लगाई गई हैं। मैं इसको भी उतार लेता हूँ और इसको भी हम खोल लेते हैं। तो बॉक्स को करते हैं ओपन। अब बॉक्स को ओपन करने के बाद एक डिवाइस मिल जाती है सबसे ऊपर हमें, एज यूजुअली जैसा कि हमने Nord CE की भी unboxing की थी। डिवाइस को रख लेते हैं साइड पर और लिड के अंदर की एक्सेसरीज की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है एक सिलिकॉन केस। उसके अलावा कुछ यहाँ पर मैनुअल गाइड्स हैं और हमें एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल रहा है जो कि इस शेप में रखा गया है। और उसके अलावा यहाँ पर कुछ हमें इस तरीके से जो क्विक गाइड है और हमें कुछ यहाँ पर एक नोट देखने को मिल रहा है OnePlus की तरफ से। एक केबल जो कि रेड केबल है, type A to type C वाली। उसके अलावा यहाँ पर रखा गया है भाई चार्जिंग ब्रिक को, और ये OnePlus का एक चार्जिंग ब्रिक है जो कि लोकलाइज चार्जिंग ब्रिक है और 65 वाट की वॉप चार्जिंग ब्रिक आपको बॉक्स में देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पर हैंड्सफ्री वगैरह तो आपको OnePlus के फ़ोन में कोई भी देखने को नहीं मिलती। बॉक्स को रखते हैं साइड पर, डिवाइस को लाते हैं सामने और रैपर में से निकालते हैं। वेल दोस्तों, ये है OnePlus Nord 2 की फर्स्ट लुक हमारे हाथों में। इन हैंड एक्सपीरियंस स्टिकर को मैं उतार लेता हूँ यहाँ से। काफ़ी खूबसूरत है भाई ये ब्लू हेज कलर और आपको वही OnePlus 9 वाला यहाँ पर जो पैटर्न है वो देखने को मिल रहा है। बट यहाँ पर जो कैमरा मॉड्यूल है वो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है बिकॉज यहाँ पर आप नोटिस करेंगे तो आपको बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट एक दो बड़े कैमरा सेटअप देखने को मिल रहे हैं। तीसरा कैमरा सेटअप बिल्कुल छोटा सा है और यहाँ मेटेलिक लुक, एक ग्लास टाइप की लुक आपको देखने को मिल रही है कैमरा मॉड्यूल की। रियर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको ग्लास बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है और ये वाहिद फोन है जो कि Nord में आपको एक Flagship सीरीज वाली फील प्रोवाइड करने वाला है। इन एंड फील जो है, फॉर्म फैक्टर काफ़ी स्मूथ नजर आ रहा है। वहीं अगर फ्रेम की बात करते हैं तो आई थिंक ये एक प्लास्टिक फ्रेम है, क्योंकि अगर ये होता कुछ मेटालिक वाला तो आपको यहाँ पर 5G का एंटेना बैंड जरूर देखने को मिलते हैं, लेकिन काफ़ी हद तक close to aluminium alloy type का आपको यहाँ पर जो देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आपको एक स्लाइडर देखने को मिल रही है, स्लाइडर की देखने को मिल रही है जो कि वन प्लस की रिकग्नाइजेशन है, पहचान है, वो एक देती है। यहाँ पर उसके अलावा आपको एक ऑन ऑफ की देखने को मिल रही है, उसके साइड ऊपर वाली साइड पर लगाया गया है नॉइस कैंसलेशन माइक को। इस साइड पर आपको देखने को मिलती है एक वॉल्यूम रॉकर कीज और बॉटम की साइड की बात करते हैं तो भाई सिम ट्रे है, सिम ट्रे को भी निकाल के देखते हैं, माइक टाइप सी की कनेक्टिविटी और एक आपको स्पीकर ग्रिल यहाँ भी देखने को मिल रही है। सिम सिचुएशन को चेक करते हैं तो सिम सिचुएशन में जस्ट आपको दो सिम्स की सपोर्ट मिलेगी, कोई भी आपको यहाँ पर मेमोरी कार्ड की सपोर्ट देखने को नहीं मिलती। ऑल दो बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी के बाद आई थिंक कोई ज़रूरत पड़ने वाली नहीं है। प्री अप्लाइड प्रोटेक्टिव आपको एक फिल्म ऊपर की साइड पे देखने को मिलती है, स्पीकर ग्रिल है, काफ़ी कूल हैंड फील है भाई, काफ़ी मज़ा आ रहा है यहाँ पर कि पता लग रहा है क्योंकि हमने कोई Flagship फ़ोन लिया हुआ है। और फ़ोन को मैं ऑन करता हूँ, एक्टिवेट करता हूँ, कुछ बेंचमार्क्स को उसको रन करते हैं, कुछ जो unboxing की टेस्टिंग होती है उसको देखते हैं कि हमारा यहाँ पर जो फर्स्ट इंप्रेशंस हैं वो हमारे इन हैंड फील के साथ OnePlus Nord 2 से कैसे निकल कर आते हैं। Stay tuned. ओके जी दोस्तों, OnePlus Nord 2 को मैं एक्टिवेट कर चुका हूँ। अब सीरियसली में भाई इसको खोलने के पहले ओपिनियन और थे, बॉक्स ओपन करने के बाद और थे, और यहाँ जब इन हैंड फील आती है तो मैं ये कहूँगा कि Nord series को लेते हुए OnePlus ने एक Flagship फ़ोन वाला डिज़ाइन जो है वो Nord series में आपको प्रोवाइड किया है। हालांकि हमने Nord CE को भी चेक किया, बट यहाँ पर और ही फील आती है और साथ के साथ यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक भी आपको देखने को मिलता है, जिसका जो काफ़ी बेटर एक्सपीरियंस मुझे OnePlus Nord 2 में फील हुआ एक्टिवेट करते हुए। वहीं अगर डिस्प्ले की बात करते हैं तो 6.43 इंच का आपको एक फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर punch hole cutout, Gorilla Glass 5 back पर भी लगाया गया है और फ्रंट पर भी आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। 409 का PPI है और HDR ten plus का सपोर्ट भी आपको डिस्प्ले में मिलता है। काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है फर्स्ट इंप्रेशन के हिसाब से, और आउटडोर विजिबिलिटी के लिए आपको यहाँ पर 800 टाइप की ब्राइटनेस रेट्स भी देखने को मिलती है, मतलब आउटडोर विजिबिलिटी भी जो है वो बेटर होने वाली है। लेकिन अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो डायमेंसिटी 1200 इस टाइम डायमेंसिटी सीरीज को देखा जाए तो एक Flagship प्रोसेसर कंसीडर किया जाता है, क्योंकि सिक्स एन एम फैब्रिकेशन प्रोसेस है, three point zero octa core processor है, Mali G seventy seven M C nine वाला आपको जी पी यू देखने को मिल जाता है और साथ के साथ बारह जी बी रैम है जो कि L P D D R four X के साथ आती है और U F S three point one का स्टोरेज टाइप यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Out of the box Android 11 based है, ऑक्सीजन ओ एस आपको देखने को मिलता है, बट यहाँ पर ऑक्सीजन ओ एस 11.3 जो आपको देखने को मिल रहा है वहां पर आपको एक चीज़ का चेंज जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि कैमरा ऐप यहाँ पर ओप्पो वाली देखने को मिल रही है और रिसेंटली हम लोग देख रहे हैं कि अभी ओप्पो जो है वो टेक ओवर कर चुका है वन प्लस को, लेकिन बाकी जो सारा एक्सपीरियंस है वो वन प्लस you आई का है। जैसे ही आप कैमरा ऐप पर जाएंगे तब आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस फील होने वाला है। सारी की सारी जो यू आई ऐप है, कैमरा ऐप की जो यू आई है वो सारी आपको ओप्पो की देखने को मिलेगी। ऑल्दो कलर टोन यहाँ पर मुझे ठीक देखने को मिल रही है, डिस्प्ले की हो या जो यू आई की हो, और स्मूथ एक्सपीरियंस है फर्स्ट इंप्रेशंस में।
प्रोसेसर को हम लोग डे टू डे यूजेज में चेक करेंगे, कुछ गेमिंग के हिसाब से भी चेक करेंगे। फिलहाल मैंने पबजी वबजी इंस्टॉल की है जो कि आउट ऑफ द बॉक्स हो हमें एक्सट्रीम फ्रेम रेट प्रोवाइड करती है। वहीं बेंचमार्क स्कोर्स को भी मैंने रन किया है और N two two benchmark scores की अगर बात की जाए, यहाँ पर इस फोन के अंदर हमें N two two benchmark scores काफ़ी बेटर देखने को मिल रहे हैं नॉर्ड सीरीज को देखते हुए। चार लाख तरतालीस हज़ार सतासठ के ये बेंचमार्क स्कोर्स करता है। और देखते हैं कि हमारा जो डेली लाइफ यूजेज है वो इस फोन के साथ कैसा रहता है। बाकी ओवरऑल मैंने पहले वन प्लस नॉर्ड सी को भी यूज़ किया है, वन प्लस नाइन को भी यूज़ किया है। और सीरियसली में भाई जो एंड्रॉयड डिवाइसेस में अगर देखा जाए तो अब तक की सबसे स्मूथ यूआई या अच्छा एक्सपीरियंस भी बोलूँगा एक हिसाब से, क्योंकि बहुत क्लीन लुक देखने को मिलती है, कोई ब्लॉटवेयर नहीं है, कोई एड वाला सीन आपको यहाँ पर वन प्लस यूआई में देखने को नहीं मिलता। तो यूआई के हिसाब से बस आपको कैमरा ऐप में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। कैमरा ऐप की बात की है तो कैमरा स्पेसिफिकेशन की भी बात कर लेते हैं। सबसे अच्छी बात है कि भाई रियर पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल रहा है, जहां पर आपको 50 मेगापिक्सल का 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है जो कि एफ वन पॉइंट नाइन के साथ आता है और ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन की यहाँ पर आपको इस सेंसर में सपोर्ट देखने को मिल रही है। और ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन क्या है, ये हमने डेडिकेटेड चैनल पर कवर किया हुआ है, कैसे काम करता है, उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को भी जरूर चेक कर लीजिएगा। लेकिन बाकी सेंसर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को मिलता है, 2 मेगापिक्सल का आपको एक monochrome sensor black and white करने वाला सेंसर देखने को मिल रहा है वन प्लस नॉर्ड में। रियर से आप four K thirty F P S, ten eighty P sixty F P S और, अ, ten eighty P thirty F P S पे वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो, स्लो मोशन भी रिकॉर्ड कर सकते हो। जो कलर टोन है वो मुझे थोड़ा सा डिफरेंट लगा पहले वन प्लस के अपने फोन से, क्योंकि यूआई को थोड़ा सा चेंज किया गया तो यहाँ पर मुझे कलर टोन्स का थोड़ा सा बहुत डिफरेंस देखने को मिला है। थोड़ा बहुत मैं जो इंडोर लाइट्स के जो मेरा सेटअप है वहाँ की मैं आपको पिक्चर शेयर कर रहा हूँ स्क्रीन पर, आप देख के अंदाजा लगा सकते हैं। फ्रंट साइड पर आपको एक बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, एफ टू पॉइंट फाइव का अपर्चर रखा गया है, लेकिन फ्रंट साइड से मैक्सिमम आप ten eighty P thirty F P S पर जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हो वीडियोस को। तो ये थोड़ा सा कौन लगेगा वन प्लस नॉर्ड में। बाकी ओवरऑल नॉर्ड 2 को हम लोग चेक करेंगे कि कैमरा में कैटेगरी में कैसा है। मैं इवन बहुत ज़्यादा क्रेजी था कि ये 50 मेगापिक्सल को ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के हिसाब से कंपेयर किया जाए इस प्राइस सेगमेंट में जिसमें ये आएगा, ताकि हम लोग को क्लियर हो जाए कि ये फ़ोन कैमरा कैपेबिलिटीज़ कैसे लाता है। लेकिन फर्स्ट इंप्रेशन में अगर मैं कहूँ कि, अ, टॉप लेवल का कैमरा लेवल होना, होने वाला है, अगर हम लोग इसकी प्राइस एक्सपेक्ट कर रहे हैं अस्सी पचासी हज़ार रुपये में, तो इसमें कोई शक होने वाला नहीं है। बैटरी यहाँ पर फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की मिल रही है, आउट ऑफ द बॉक्स पैंसठ वाट की फास्ट चार्जिंग है और इसको भी हम लोग चेक करना चाहेंगे ओवरऑल। बाकी आपको सारे सेंसर्स देखने को मिल रहे हैं, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और वो फेस अनलॉकिंग, वो सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। लेकिन सबसे अच्छी बात एक और भी है कि यहाँ पर डुअल स्पीकर है, जो कि हमें नॉर्ड सी में उस तरीके से देखने को नहीं मिल रहे थे। तो डुअल स्पीकर को भी चेक करते हैं और यहाँ भी एक्सपीरियंस जो है बिल्कुल चेंज हुआ है। काफ़ी लाउड वॉल्यूम है और इवन जो स्टीरियो इफेक्ट हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं जब भी हम लोग कोई एक्सपेंस ज़्यादा करना चाहें डिवाइस पे, तो वो हमें वही एक्सपेक्टेशन जो है वहाँ पर OnePlus Nord 2 में देखने को मिल रही है। बाकी ओवरऑल अपने फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूं तो यार ये फ़ोन मुझे लगता है कि पाकिस्तान की मार्केट में वन प्लस को काफ़ी हद तक अच्छा बिजनेस भी जनरेट करके दे सकता है। और यहाँ प्रोसेसर की अगर बात करते हैं तो हम लोगों ने देखा है, अगर सिर्फ डेडिकेटेड पबजी की बात की जाए तो हमने इससे पहले Redmi K40 जो है अपने चैनल पर अनबॉक्स किया था, जिसमें सेम हार्डवेयर था, वहाँ पर 90 एफपीएस की सपोर्ट आ गई है। प्रॉबेबली हो सकता है कि यहाँ पर कोई अपडेट आ जाए, लेकिन उसके लिए हमें वेट करना पड़ेगा। आउट ऑफ द बॉक्स फिलहाल 60 एफपीएस का गेम प्ले है। बाकी डेडिकेटेड गेमिंग रिव्यू में बात करेंगे कि कैसा गेम प्ले है कैसा नहीं। आपको कैसा लगा OnePlus Nord 2, let me know in the comment section. और आप क्या एक्सपेक्ट करते हो कि पाकिस्तान में क्या प्राइस होनी चाहिए? मेरी एक्सपेक्टेशन ये है कि अगर बारह जीबी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट आता है, कुछ अस्सी से पचासी हज़ार रुपये वाली प्राइस होने वाली है। और साथ के साथ अगर आता है छः जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी या उससे ऊपर वाला वेरिएंट आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला, तब आपको अंडर सेवेंटी के मिलेगा। और छः जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी जो है वो लिमिटेड इंडिया की मार्केट के लिए लॉन्च किया गया है, प्रॉबेबली पाकिस्तान की मार्केट में ना आए, लेकिन जैसे ही आएगा आपको अपडेट मिल जाएगी। बाकी ओवरऑल ये थे फर्स्ट इंप्रेशन, और बाकी आगे मजीद आपको गेमिंग रिव्यू और कैमरा कंपैरिजन वगैरह में ही मुलाकात हो पाएगी Nord 2 की वीडियो डेडिकेटेड लेके, बाकी आपके साथ मुलाकात होती रहेगी। सो आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई unboxing, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दे इजाजत, मैं हूं लिबास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।